मेरे पास साल का बेटा है उसको उनों छे साथ दिन से बहुत लग रही है आओ आओ बोलती है मतलब फुड़ा कॉप निकल रहा है पौटी में आरब नहीं हुआ उसको हम नाकु रहती हूं मैं दो साल से तो जैसे मैं मतलब अपने विस्वरुप सर्क्री इससे उसको दवाई तो देनी नहीं पड़ीती दो साल से पर इस बार उसकी तब्याद बहुत खराब हो गई तो बहुत लेटें ने तो डॉक्टर को दिखाया था मैंने तो दवाई चालू कि तो बॉक्त भी आराम नहीं हुआ कि वी अर्द अधिन उसको और खासी भी बहुत है मतलब सर्काशी में कव्त कावा जा रहा है और खासी बहुत आरही है कि लिए अफ्टर प्तली आप तो अब ही तो आज तीन बर गया है अज फेर से पतने ने पतली गया और कॉफ जैसा निकल रहा है कि शिखनाट है पॉटी में जर में त्रिफला है त्रिफला नहीं है इस अगोल इस अगोल नहीं मैं लेकर आजाओंगी आप दरता दो कि अधर क्या लाना है तो दनिया है हां धनिया है जीरा जीरा भी है मुलेथी है मुलेथी है पर चारो ना आधा दा चमत लीजिए अच्छा एक गिलास पानी में डाल को बालो हां जब पानी चौथा ही रह जाए तो इसको मसल के ठंडा होने पर मसल के छान के अच्छा थोड़ा थोड़ा करके इस बच्छे को पिलाओ मेरे बेटे को बहुत ज़्यादा लूज मोशन्स हो रहते हैं हमने उसको आलो कहती दी पर उसको चार दिन बाद भी आराम नहीं हुआ फिर मैंने गोगिन भाई जी से कॉंटाइट किया उन्होंने मुझे दनिया जीदा सौफ और मुलेटी आदा आदा चमश लेके गलास पानी में उबालके आदा रह जाए तब उस पानी को बच्छे को देने को कहा उससे उससे 24 घंटे के अंदर आराम हो गया